हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो यूर ओन चैनल डिपी क्लासेश आप लोगो आपने चैनल डिपी क्लासेश वागे तो आज मैं जो चीज बताने जा रहा हूँ आपके स्ट्रेटेजी मैट्स के पेपर को करने में काफी हेल्प करें अक्सेल कर आप लोगों ने अभी तक प्रिवो पेपर को स्कूल वाले को 15-20 मिन तक 12 बुडूे को अब प्रिव कि अवरे करने का चाहिए न्ट गूर्च को अइसे मत गवा ही है तो आप 15 मिनिट्स को आज ट्री तामस और का अब पहले पाल्स किया है झाल शर्षा नियुक्ट अर घर्ट अच्जी अर्ध कर रहे हो और ऐ यह आ रहा है कौन सा confusing है, तो जो question बिल्कुल नहीं आ रहा है, उस पे लगाएंगे आप cross, बिल्कुल नहीं आ रहा है, ऐसे लगा देखा ही नहीं, second आएगा, जो question थोड़ा आ रहा है, थोड़ा नहीं confusing, उस पे लगाएंगे आप एक छोटा सा circle, ठीक है, और फिर, कुछ questions अस है, MCQs को पहले करना चालो करेंगे, तो बड़ जादा time consuming है, लेकिन फिर भी, मेरा तो यह कहना experience है, आप D section से paper start करेंगे, कौन से जिन पर आपने कोई sign नहीं लगाया है, वो, वो आपको अच्छे साथ है, पहले उन questions को फटा बट करते जाओ, उन पर टिक मारते चले जाओ इसी तरीके से D, C, B, A तक पहुंच जाएंगे, मतलब MCQs वाले भी वही question जो आपको अच्छे से आते हैं, अब second time में यह हो गया, तो आपके दिमांग मेंसे वो pressure खतम हो गया, जो उससे related formula हो गया थी, relax हो जाएगा mind, fail होने वाला attention खतम है, बहुत अच्छा हुआ, next अब जो confusing वाला था, अभी तब भी cross पे तो जाना ही नहीं, confusing वाले को आप करेंगे, थोड़ा उसके लिए सोचेंगे, within two or three minutes, फिर उसके जितना भी आपको आ रहा है, वो करके आगे बढ़ जाईए, उस पर ज्यादा समय नहीं देना, I hope mentally free होंगे, तो confusing वाला उसके भी ideas आते ज एक तो paper जो छूट जाता है, वो problem soul हो जाएगी, जो question नहीं आतो उसको पहले करते हैं, तो confusion होता है, तो जो आ रहा है, उसमें भी दिमाग खराब होता है, तो यह भी problem खतम हो जाएगा, और speedily करेंगे, आपको यह भी पता पढ़ जाएगा, कौन सा मैंने किया, कौन सा नही किया है, बट याद रखना, जब तक आपको जो सारे questions आ रहे हैं, तब तक आप close, confusing और नहीं आने वाले को देखना तक नहीं है, हमारा दिमाग बार बार डाइवड अगर उसको कर लेते हैं, टाइम जादा है, नहीं नहीं कर पहले जो आ रहा है, उसको अच्छे सकाना, तो उनने किया है, उनको इसका फाइदा मिला है, सो कैसी लगी ये ट्रिक, मुझे जरूर बताइए कि कमेंट्स करके, और अपने फ्रेंट्स को शेर भी कीजिए, जो अभी बोर्ड का एक्जाम्स देने जा रहे हैं, ओके, सो विश यू ओल दा बेस्ट, अब सभी के बहुत करोगा.